Hello everyone, I am Savita Gupta. Welcome in Learn with Savita. इसके पहले के वीडियो में गॉर्डन कुक और एलन ईस्ट की लिखी रोमांचक समुद्री यात्रा का narrative We aren't afraid to die if we can all be together का हिंदी अनुवाद दिया जा चुका है। इसी लेसन के महत्वपूर्ण प्रश्न और उनके उत्तर हिंदी अनुवाद सहित एक बार फिर प्रस्तुत है। तो बच्चों, हम फिर निकलते हैं उनके साथ उनकी ही समुद्री यात्रा पर, पर इस बार प्रश्न और उनके उत्तर के साथ। List the steps taken by captain to protect the ship when rough weather began. मौसम खराब होना शुरू हुआ तो शिप को बचाने के लिए कैप्टन ने क्या कदम उठाए? He took the following steps. Captain के द्वारा जो कदम उठाए गए वो ये थे। He slowed down the speed of ship. सबसे पहले उन्होंने अपने शिप की स्पीड को कम करने की कोशिश की और कम किया ताकि तेज़ लहरें जहाज़ को पलट ना दें। He dropped the storm jib. उन्होंने स्टॉर्म जिप को नीचे कर दिया। Lashed heavy mooring rope across the stern. Stern से होता हुआ चारों ओर एक भारी रस्सी बांध करके उसे सुरक्षित कर दिया। डबल लैस्ड एवरीथिंग, हर चीज़ को उन्होंने दो बार बांध करके सुरक्षित किया। Went through life raft drill, attached life lines, donned oil skins and life jackets. उन्होंने सारी सुरक्षा डिवाइसेस जो थे उनके पास उसको तैयार कर लिया। जो पानी में डूबते हुए व्यक्ति को बचाने के लिए जो राउंड रहता है, हवा से भरा हुआ होता है, उसे लाइफ लाइन से अटैच कर दिया, डोंगी को वहाँ लगा दिया और जो लाइफ जैकेट्स थे वो सब ने पहन लिए, ऑयल स्किन भी पहन लिया। ऑयल स्किन क्या होता है? वो एक मोटा कॉटन का कपड़ा रहता है जिस पे तेल लगा होता है, जिसके कारण समुद्र के पानी का ख़राब असर स्किन के ऊपर नहीं पड़ता है। To check the flooding of water in the ship. तो जब जहाज़ के अंदर पानी आने लगा, जहाज़ के डैमेज हो जाने के कारण, तो उस कंडीशन में नैरेटर ने क्या कदम उठाए? To check the flooding of water in the ship, तो जहाज़ के अंदर जो पानी आ रहा था उसको रोकने के लिए नैरेटर ने जो किया, he managed to stretch canvas and secure waterproof hatches cover across the hull. तो बड़ी वेव के टकराने के कारण साइड पैनल चूँकि टूट गया था, जिसके कारण क्या हो रहा था कि पानी के अंदर ख़तरनाक रूप से पानी जहाज़ के अंदर भर रहा था, जिससे जहाज़ के डूबने का ख़तरा बन गया था। तो हमारे नैरेटर ने वाटर प्रूफ जो कपड़ा था, जो वाटर प्रूफ कवर था, जहाँ जहाँ डेक पर होल हो गया था उसे लगाकर कवर किया। जो हैच था जहाज़ में नीचे जाने की जो सीढ़ी का दरवाज़ा था उसे कवर किया और फिर जो साइड पैनल जो कि बुरी तरह डैमेज हो गया था उसे कवर करके पानी को अंदर आने से रोकने का प्रयास किया। Describe the mental condition of voyagers on fourth and fifth January. चार और पाँच जनवरी को हमारे जो वॉयजर्स थे, हमारे जो समुद्री यात्री थे, उनकी मानसिक स्थिति कैसी थी? On fourth and fifth the voyagers felt relieved after 36 hours of continuous pumping out the water. तो चूँकि इनके जहा इनका जो शिप था, इनका जो जहाज़ था, एक बहुत बड़ी लहर से टकरा गया था, जिसके कारण उसमें ढेर सारे डैमेज हो गए थे और उसमें बहुत ज़्यादा पानी भर गया था, जिससे जहाज़ के डूबने का ख़तरा हो गया था। तो ये लगातार छत्तीस घंटे तक लगातार ये पंप करके पानी को जहाज़ से बाहर निकालते रहे और चार और पाँच जनवरी तक इतना उन्होंने पानी बाहर निकाल दिया कि जहाज़ अब खतरे से बाहर था। तो वो थोड़ा राहत उन्हें महसूस हो रही थी। They had their first meal in almost two days. दो दिनों के बाद उन्हें थोड़ा सा कुछ खाने को मिला। मैरी ढूंढ करके कॉर्न बीफ ले आई और थोड़े से क्रैकर बिस्किट मिले, तो इस तरह दो दिनों के बाद उन्हें थोड़ा सा कुछ खाने को मिला। हैड रेस्ट इन रोटेशन. छत्तीस घंटे तक बुरी तरह काम करने के बाद ये बिल्कुल थके हुए थे, तो दो दो घंटे का रेस्ट इन्होंने रोटेशन में लिया। Death is still not far from them, so under great mental pressure. लेकिन ये जो राहत उन्हें थोड़ी सी मिली थी ये अस्थायी साबित हुई, क्योंकि शाम को चार बजते बजते मौसम फिर ख़राब होने लगा। तेज हवा के झोंके के साथ फिर ऊंची लहरें उठने लगी, आसमान में गहरे काले बादल फिर से छाने लगे, तो मौत अभी भी उनके पीछे पड़ी थी और हमारे सारे वॉयजर्स गहरे मानसिक तनाव में अभी भी थे।
Describe the shift of shift in the narration of the events as indicated in the three sections of the text. तो इस टेक्स्ट के जो तीन सेक्शन हैं, इसमें घटनाओं का क्रम कैसे बदल रहा था इसके बारे में बताइए। The text has been divided into three sections. ये जो नैरेटिव का पूरा टेक्स्ट है ये तीन सेक्शन में बटा है। पहला सेक्शन बताता है किन किन घटनाओं से उन्हें दो चार होना पड़ा, घटनाएँ अच्छी हों या बुरी हों। दूसरा सेक्शन ये बताता है कि कैसे उन्होंने उन घटनाओं से दो चार किए और तीसरा सेक्शन बताता है कि उन्हें लक्ष्य प्राप्त हुआ या नहीं हुआ। सो फर्स्ट सेक्शन, तो इस तरह फर्स्ट सेक्शन ये बताता है कि यात्रा के दौरान उन्हें क्या अच्छे बुरे अनुभव हुए, क्या खट्टे मीठे अनुभव हुए। Narrator's desire to go to voyage round the world with his family. पहले सेक्शन में ये बताया जा रहा है कि नैरेटर की दिली ख्वाहिश थी, ये उनका सपना था कि वो अपने परिवार के साथ राउंड द वर्ल्ड समुद्री यात्रा पर जाएं। First phase of the journey was peaceful. उनका, उनके जर्नी का जो फर्स्ट फेज था, जो इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से केप टाउन तक का था, वो बहुत ही शांतिपूर्ण और बहुत ही आरामदायक रहा। हैड ए वंडरफुल हॉलीडे। अपने फर्स्ट फेज के यात्रा के दौरान उन्होंने अपनी छुट्टियों को खूब एंजॉय किया। सेलिब्रेटेड क्रिसमस। इतना ही नहीं, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को उन्होंने शिप पर ही क्रिसमस ट्री सजाया और क्रिसमस सेलिब्रेट किया। In the second phase of journey the ship wrecked. लेकिन जैसे ही उनकी यात्रा का सेकंड फेज शुरू होता है, यानी उनकी जो शिप है वो सदर्न इंडियन ओशन में प्रवेश करती है, वो एक दो दिन के बाद उनकी जहाज़ से एक बहुत ऊंची लहर आकर के टकराती है और जहाज़ बुरी तरह डैमेज हो जाता है, क्योंकि मौसम उस समय बहुत ही ख़राब हो चुका था, बहुत तेज़ हवाएं चल रही थीं और बहुत ऊंची ऊंची लहरें आ रही थीं। तो दे वर बैडली इंजर्ड। तो सिर्फ शिप ही नहीं डैमेज हुआ था, ये सब के सब बुरी तरह घायल भी हो गए थे।
सेक्शन टू, जो सेक्शन टू बताता है कि जो प्रॉब्लम इन्हें आई, जो मुसीबतें आई, उससे बचने के लिए इन्होंने क्या उपाय किए। सर्वाइवल अटेम्प्ट, तो इन्होंने अपने आप को बचाए रखने के लिए, अपनी फैमिली के जान को बचाने के लिए, अपनी शिप को बचाने के लिए क्या अटेम्प्ट किए, क्या प्रयास किए, ये बताया है। Search for an island in the vast ocean. Ship चूँकि बुरी तरह डैमेज हो चुकी थी, आगे यात्रा करना इससे संभव नहीं था, तो उनको एक ऐसा आइलैंड चाहिए होता है कि जहाँ रुक करके वो शिप को रिपेयर कर सके, खुद के शरीर को थोड़ा आराम दे सकें। इसलिए उन्होंने इंस्ट्रूमेंट की मदद से इस ओशन में किसी आइलैंड के लोकेशन का पता लगाने की कोशिश की। Attempts made to ship to save boat and their life. उन्होंने जो जो प्रयास किए अपने जीवन और शिप को बता बचाने के लिए, वो इसमें बताया गया है। And got the location of Amsterdam on the way. और जब वो लोकेशन पता लगा रहे थे तो उन्हें आइल एम्स्टर्डम नाम के एक आइलैंड जो उसी रास्ते में पड़ रहा था जिधर ये जा रहे थे, उसका लोकेशन इन्हें मिला। सेक्शन थ्री ये बताता है कि ये अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में, आइल एम्स्टर्डम तक पहुँचने में ये सफल हुए या नहीं हुए। तो ट्रायम्फ ऑफ स्पिरिट, इस सेक्शन में ये पता चलता है हमें कि ये Isle Amsterdam reached Isle Amsterdam safely, ये आइल एम्स्टर्डम सुरक्षित पहुँच गए और वहाँ ट्रायम्फ ऑफ स्पिरिट पहुंचकर जीत की खुशी मनाई। They were given a warm welcome by the inhabitant of island. उस इनहेबिटेंट पर 28 रहने वाले जो रहवासी थे उनके द्वारा इनको चीयर अप किया गया, इनका वेलकम किया गया। Narrator was given the title the best dad and the best captain of the world by his son. वहाँ नैरेटर के बेटे जोनाथन ने नैरेटर नैरेटर को गले से लगाया और अपने डैड को टाइटल दिया the best dad and the best captain of the world. तो बच्चों यहाँ कुछ फ्रेजेस हैं जिसके बारे में बताया गया है। होनिंग सी फॉरिंग स्किल, समुद्री कौशल को निखारना। It refers to the effort made by narrator and his wife to sharpen their knowledge of navigation.
अपने नौका संचालन, नेविगेशन यानी नौका संचालन के कौशल को निखारने के लिए जो प्रयास नैरेटर और उसकी पत्नी ने किए, handling of ship and their equipment, जहाज में जो इक्विपमेंट लगे थे, जो मशीनरी लगे थे, उसको कैसे हैंडल किया जाए, तो इन सभी कौशल को निखारने के लिए ये शब्द का प्रयोग किया है, हुआ है honing seafaring skill. Ominous silence. It refers to the silence spread before an impending disaster which suggests that something bad is going to happen. ये अनिष्टकारी सन्नाटा उस सन्नाटे की ओर इंगित करता है जो किसी बड़ी मुसीबत के आने के पहले छा जाता है। ये मनहूस अनिष्टकारी सन्नाटा ये बताता है कि कुछ बहुत ही ज़्यादा बुरा होने वाला है। मेडे कॉल, जिसे हम रेस्क्यू कॉल भी कहते हैं, these are radio signals for help given by aircraft or ship caught in a critical situation. तो ये किसी जहाज़ या शिप जो कि किसी बड़े ही मुसीबत में किसी टेक्निकल कारणों से फंस जाते हैं, तो उनके द्वारा सहायता के लिए भेजी गई रेडियो सिग्नल्स होती हैं और इसी को मेडे कॉल कहा गया है। Pin pricks in the vast ocean. It refers to the tiny island in the vast ocean. तो ये जो फ्रेज़ है, ये जो फ्रेज़ है, इसका प्रयोग आइल एम्स्टर्डम के लिए किया गया है। क्यों किया गया है? ये फ्रेज़ ये बताता है कि आ, समुद्र के जिस हिस्से में हमारे वॉयजर्स थे वो बहुत ही विस्तृत था, लगभग एक सौ पचास हज़ार किलोमीटर का विस्तृत क्षेत्र था। और जिस आइलैंड को, आइल एम्स्टर्डम को वो ढूंढ रहे थे, जिसका लोकेशन वो पता लगाना चाह रहे थे, वो केवल 65 किलोमीटर वाइड था। तो समुद्र के साथ अगर हम इस आइलैंड के एरिए को हम कंपेयर करें तो इस आइलैंड का आकार ठीक वैसा ही है जैसा कि एक कागज़ में पिन से किया गया एक छोटा सा छिद्र होता है। इसलिए इस फ्रेज का प्रयोग यहाँ आइल एम्स्टर्डम के लिए किया गया है, pin pricks in the wide ocean. A tousled head. It refers to the disarranged and uncombed hair of narrator's son. Tousled यानी इसका अर्थ होता है बिखरा हुआ। तो यह शब्द नैरेटर के बेटे जोनाथन के कंघी न किए जाने के कारण उलझे और बिखरे हुए बालों के लिए किया गया है। What difference did you notice between the reaction of the adults and the children when they faced danger? जब खतरे का सामना हुआ तो जहाज में जो बड़े थे उनकी क्या प्रतिक्रिया थी और जो बच्चे थे उनकी क्या प्रतिक्रिया थी, इन दोनों में क्या अंतर देखने को मिला? When they faced danger, the adults were hopeless, but the children motivated them. जब जहाज पर इन्हें खतरों का सामना हुआ तो इन खतरों का सामना करने के बाद, इन खतरों से निपटने का हर संभव प्रयास करने के बाद जब ये परिस्थितियों को सुधार नहीं पा रहे थे, तो जहाँ एक ओर जो एडल्ट्स थे, जो बड़े थे, वो निराश हो चुके थे, हताश हो चुके थे और उन्होंने अपने जीवन की आशा छोड़ दी थी, वहीं बच्चों ने अपनी आशा नहीं छोड़ी थी। उन्होंने हर तरह से अपने बड़ों को, अपने डैड को मोटिवेट किया ताकि वो खुश हो सकें और निराशा से उबर कर अपने प्रयास को जारी रख सकें। How does the story suggest that optimism help to endure the direst stress? तनाव की दिशा बदलने में ऑप्टिमिज्म यानी आशावादिता यानी पॉजिटिविटी सहायक सिद्ध होती है। यह इस कहानी के माध्यम से कैसे स्पष्ट किया गया है? Optimism refers to the feeling that good things will happen in critical situations too. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ऑप्टिमिज्म होता क्या है। ऑप्टिमिज्म यानी कि आशावादिता उस फीलिंग को बताता है कि कैसे भी क्रिटिकल परिस्थिति क्यों ना हो, एक ना एक दिन अच्छी स्थिति ज़रूर आती है, स्थितियाँ सुधर जाती हैं। जैसा कि एक कहावत है कि अच्छे दिन अगर नहीं रहें तो बुरे दिन भी नहीं रहेंगे, या यूँ कह ले बुरे दिन आए हैं तो अच्छे दिन भी ज़रूर आएंगे।
Then it's a determination, determination यानी दृढ़ संकल्प, to overcome any challenge in life. Challenge यानी कि चुनौती। तो आशावादिता वह दृढ़ संकल्प है जो जीवन के किसी भी चुनौती को स्वीकार कर उसे परास्त करने की शक्ति देता है। Without positivity it is impossible to face difficulties and solve the problem. अगर पॉजिटिविटी नहीं है तो न तो हम लाइफ में आने वाली मुसीबतों का सामना कर सकते हैं और न ही इनकी समस्याओं का हल हम ढूंढ सकते हैं। In this narration, the adult is motivated, the author is motivated when Jonathan says, We aren't afraid to die if we can all be together, you, Mom, Sue and me. इस समुद्री यात्रा के दौरान भी यही होता है। अथक प्रयासों के बाद भी जब परिस्थितियाँ नहीं सुधरती हैं तो जब हमारा नैरेटर बच्चों को कंफर्ट करने के लिए उनके केबिन में जाता है तो अचानक छः साल का उनका बेटा पूछता है, डैड क्या हम मरने वाले हैं? और तुरंत वो अपने इसी बात को काउंटर करता है कि डैड अगर हम सब, आप, मॉम, सू और मैं, अगर हम सब एक साथ हैं तो हमें मौत का भी डर नहीं है। तो इस तरह जोनाथन अपनी bravery का और अपनी फैमिली के साथ होने का जो आशावादिता है वो प्रदर्शित करता है। वहीं उनकी सात साल की बेटी Suzanne, his daughter Sue, also cheered him up with a Thanksgiving card with a message inside, let's hope for the best. तो सुजैन जो कि उस समय बुरी तरह घायल थी, घायल होने के बाद भी अपने मॉम डैड के कैरिकेचर वाला एक कार्टून वाला कार्ड बनाकर अपने डैड को देती है और इसमें लिखा था कि डैड हम आपसे बहुत प्यार करते हैं। एंड आगे एक मैसेज था, let's hope for the best, कि हमें हमेशा अच्छे की आशा करनी चाहिए। Thus the positive outlook of the children creates positivity in the author. He used his full efforts and get through all the problems and managed to reach the island, the Isle Amsterdam.
तो इस तरह बच्चों का जो पॉजिटिव आउटलुक था उसे देखकर नैरेटर इंस्पायर हो जाता है और अपनी फुल एनर्जी के साथ अपनी फैमिली और अपने शिप को बचाने में फिर से लग जाता है और हर बाधा को पार करते हुए वो अंत में आल एम्स्टर्डम पहुँच जाते हैं। We have come across words like gale and storm. Here are two more words storm, typhoon and cyclone. What is the similar term in Hindi? तो गेल यानी तूफानी हवा, तूफान के लिए इंग्लिश में और भी शब्द हैं जैसे टाइफून और साइक्लोन। तो हिंदी में इसके लिए क्या शब्द हैं हिंदी भाषा में? In Hindi storm is known as आंधी, तूफान एंड अंधड़। तो हिंदी भाषा में स्टॉर्म के लिए जो शब्द हैं वो है आंधी, तूफान एंड अंधड़। Here are the term of different kind of vessels. जो वाहक जहाज हैं उनके लिए अलग-अलग नाम दिए गए हैं। Yacht, boat, canoe, ship, steamer, schooner. Give similar word in Hindi. तो इन वेसल्स के लिए तो इन वेसल्स के लिए हिंदी में कौन से शब्द हैं? नाव, नौका, कश्ती, जहाज। तो हिंदी में जो वेसल्स हैं उनके लिए शब्द हैं नाव, नौका, जहाज, कश्ती या डोंगा। Catamaran is a kind of boat. Do you know which Indian language this word is derived from? Catamaran एक तरह का नाव है। क्या आपको मालूम है किस भारतीय भाषा से इस शब्द को लिया गया है? The word catamaran is derived from Tamil word kattumaran. तो तमिल भाषा का शब्द है कटुमरन और इसी से ये शब्द कैटामरान लिया गया है। Have you heard any boatman song? क्या आपने किसी मल्लाह को गीत गाते हुए सुना है? What kind of emotions do these songs usually express? हाँ, हमने सुना है। आ, तो आ, किस तरह के इनके गीत रहते हैं? It usually expresses his love and longing to meet his beloved ones. तो अक्सर इनके गानों में उनके प्रेम और अपने प्रिय लोगों से मिलने की इच्छा का प्रदर्शन रहता है।
What is the meaning of the phrase take on in the third paragraph? तीसरे पैराग्राफ में टेक ऑन का प्रयोग हुआ है, इस फ्रेज का क्या अर्थ है? The phrase take on suggest to take somebody on, to employ और एंगेज समबॉडी। तो फ्रेज टेक ऑन बताता है कि किसी को लेना, जैसे कि किसी को नौकरी पर रखना या किसी को काम पर लगाना। Who did set the sail first round the world and when? सबसे पहले राउंड द वर्ल्ड समुद्री यात्रा किसने की थी और कब की थी? 200 years earlier, Captain James Cook sailed for the first time in 1776. लगभग 200 साल पहले कैप्टन जेम्स कुक ने 1776 में पहली बार राउंड द वर्ल्ड समुद्री यात्रा की थी। Who was the narrator? What adventurous task did he take on? Narrator कौन था और कौन सा रोमांचक काम करने वे चले थे? The narrator was 37 years old businessman. हमारा नैरेटर सैंतीस साल का एक बिजनेसमैन था। Who along with his family set from Plymouth, England on a round the world voyage like Captain James Cook had done 200 years earlier in his ship named Wave Walker. तो हमारा नैरेटर जो सैंतीस साल के बिजनेसमैन थे, अपने पूरे परिवार के साथ इंग्लैंड के प्लाईमाउथ से राउंड द वर्ल्ड अपने शिप वेव वॉकर से समुद्री यात्रा पर निकले थे, ठीक उसी तरह जैसे 200 साल पहले जेम्स कुक ने अपनी यात्रा की थी। How did they prepare for the onerous task? तो अपनी समुद्री यात्रा जो वो करने के लिए निकल रहे थे, उनकी पूर्व तैयारी उन्होंने कैसे की थी? For 16 years they spent all their leisure time improving their seafaring skills in British water. पिछले 16 सालों से जब भी उन्हें खाली समय मिलता था, वे ब्रिटिश वाटर में अपने नौका संचालन और उसके विभिन्न मशीनरी को समझने और चलाने के कौशल को इम्प्रूव करते रहे थे ब्रिटिश वाटर में। ब्रिटिश वाटर क्या होता है कि वो समुद्री एरिया है जो ब्रिटेन के आसपास था।
They tested Wave Walker, which was professionally built for voyage in the roughest weather condition. तो इतना ही नहीं, उन्होंने अपना जो उनका शिप था वेव वॉकर, जो कि प्रोफेशनली समुद्री यात्रा के लिए बना था, उसे उन्होंने रफेस्ट वेदर कंडीशन यानी ख़राब से ख़राब मौसम में भी चला करके टेस्ट किया हुआ था। How many people were there in the ship? जहाज़ में कितने लोग थे? Four of them, the narrator, his wife Mary, his son Jonathan and his daughter Suzanne. तो जहाज़ में कुल चार लोग थे, नैरेटर, उसकी पत्नी मैरी, उनका बेटा जोनाथन और बेटी Suzanne. Later they hired two crewmen, Larry Vigil and Harvey Sigler. तो बाद में जब वो केप टाउन पहुंचते हैं तो वहाँ सदर इंडियन ओशन में जाने के पहले वो दो क्रूमैन हायर करते हैं। उनमें से एक था लैरी विजिल जो कि एक अमेरिकन थे और दूसरा था हार्वी सिगलर जो कि एक स्विस व्यक्ति था। Describe Wave Walker. Wave Walker के बारे में बताइए। Wave Walker was 23 meter long, 30 tons of wooden boat which had been professionally built and equipped with all the instruments and safety devices for long voyage. Wave Walker 23 metre लंबी और लगभग 30 टन लकड़ी के बेस वाली शिप थी, जो सभी आधुनिक सुविधाओं और आधुनिक मशीनरी से सुसज्जित लंबी यात्रा के लिए प्रोफेशनली बनी हुई थी। It was also tested in the roughest weather condition. Wave Walker को रफेस्ट वेदर कंडीशन में टेस्ट भी किया गया था। What was the first indication of rough weather? मौसम खराब होने का प्रथम संकेत क्या था? On the second of January at about six P M suddenly the wind dropped. नए साल के दूसरे दिन यानी सेकेंड ऑफ जनवरी को लगभग छः बजे हवा अचानक रुक गई। There spread an ominous silence. एक अनिष्टकारी सन्नाटा था जो कि चारों ओर फैल गया और समुद्री यात्रा के दौरान ये सबसे खतरनाक स्थिति होती है। The sky began to grow dark. आसमान में घने कादल काले काले बादल गहराने लगे।
A vertical wave filled them with horror. अचानक उन्होंने देखा कि शिप के पीछे की तरफ बहुत ही ऊंचा, लगभग बिल्कुल सीधा बादलों का झुंड आ गया है। लेकिन घबराहट और भय से वे उस समय सिहर गए जब उन्होंने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि जिसे वो गलती से बादलों का जमावड़ा समझ रहे हैं वो बादल नहीं है, बल्कि एक बहुत ऊंची लहर थी जो उनकी ओर लपकती चली आ रही थी। These are the indication of impending disasters. और यही वे संकेत थे जो आने वाली मुसीबत के लिए बताए गए हैं। What did John say that left the narrator speechless? Jonathan ने ऐसा क्या कहा जिसे सुनकर हमारा नैरेटर निशब्द हो गया, स्पीचलेस हो गया? When the narrator went to comfort the children, Jonathan said that they were not afraid to die if all four of them could be together. Narrator हर संभव प्रयास शिप को बचाने के लिए जब कर लिया और जब परिस्थितियां नहीं ही सुधर रही थीं तो अंत में अपने बच्चों को कंफर्ट करने के लिए, उन्हें दिलासा देने के लिए उनके कैबिन में जाता है। जैसे ही उनके केबिन में जाता है, जोनाथन उनसे पूछता है, डैड क्या हम मरने वाले हैं? लेकिन तुरंत अपनी कही हुई बात को रिकाउंटर करता है और कहता है, डैड अगर हम सब एक साथ हैं, आप, मॉम, सुजैन और मैं, तो हमें मौत का कोई डर नहीं है। मौत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती है, हमें आप पर पूरा विश्वास है। तो इस तरह बच्चों ने अपनी मैच्योरिटी और अपनी समझदारी का परिचय दिया। This left the narrator speechless. बेटे के इस बात को सुनकर, जोनाथन की इस बात को सुनकर हमारा नैरेटर निशब्द हो गया और इस निश्चय के साथ वहाँ से बिना कुछ कहे निकला कि अब तो कुछ भी हो जाए, हर कीमत पर मुझे अपनी फैमिली को बचाना है। What instruction did the narrator give to Larry? What did he expect? बच्चों के कैबिन से निकलकर नैरेटर सीधे चार्ट रूम जाता है। वहाँ उसका जो कंपास जो कि ठीक से काम नहीं कर रहा था, उसमें से जो रीडिंग आ रही थी प्लस माइनस किया और सिक्सटेंट की मदद से आयल एम्स्टर्डम का लोकेशन निकाला, लगभग एग्जैक्ट लोकेशन। और दो बजे के करीब वो डेक पर गया जहाँ लैरी स्टीयरिंग व्हील पर था। उसने लैरी को शिप को 185 डिग्री की तरफ मूव करने का निर्देश दिया और ये आशा व्यक्त की कि अगर हम लकी होंगे, हमारी किस्मत अच्छी होगी, तो हम पाँच बजे तक आयल एम्स्टर्डम पहुँच जाएँगे। Why did narrator feel that this was the most beautiful island? तो जब वे आइलैंड पहुँचे, आयल एम्स्टर्डम पहुँचे, तो नैरेटर को वो आइलैंड विश्व का सबसे खूबसूरत आइलैंड क्यों लगा? The narrator called the Amsterdam the most beautiful island because it was the only hope of their survival. Narrator ने आयल एम्स्टर्डम को विश्व का सबसे खूबसूरत आइलैंड इसलिए कहा क्योंकि ये उनकी आखिरी उम्मीद थी जहाँ पहुंचकर उनका जीवन बच सकता था, और वे वहाँ पहुँच गए, यानी कि उनका जीवन बच गया था। Was Sue a brave girl? क्या सू यानी सुजैन एक ब्रेव गर्ल थी, एक बहादुर बच्ची थी? Yes, she was a brave girl. कोई शक नहीं कि सू बहुत ही बहादुर बच्ची थी। She was seven years old. वो मात्र सात साल की थी। Though she was badly injured, हालाँकि वो बुरी तरह घायल थी। चोट से उसका सिर सूजा हुआ था, आँख के आसपास इतनी सूजन थी कि उसकी एक आँख तो लगभग बंद थी। उसके एक हाथ में भी बहुत गहरा जख्म हो गया था, कट लग गया था। She cheered up her father with a thanksgiving card with a message inside. तो इस स्थिति में, इस घायल स्थिति में होने के बाद भी उसने अपने डैड को एक थैंक गिविंग कार्ड दिया कि डैड हम आपको बहुत प्यार करते हैं, और साथ ही एक और कार्ड दिया जिसके अंदर एक मैसेज लिखा हुआ था, let's hope for the best, हमें हमेशा अच्छे की आशा करनी चाहिए। तो इस तरह से छोटी सी बच्ची ने अपने डैड को चीयर अप किया और एनकरेज किया।
In this way they encouraged her father, अपने फादर को एनकरेज किया। Later she had to go through six minor operations to remove the blood clots in her head. तो जब सब चीज़ें स्मूथली हो गई और जब वो अपने होमलैंड पहुँच गए वापस, तो सुजैन के सिर के घाव को ठीक करने के लिए छोटे बड़े कुल छः ऑपरेशन करने पड़े, क्योंकि जहाँ उसको घाव था वहाँ स्कल के नीचे बार बार ब्लड क्लॉट बन जा रहा था और ऑपरेशन करके उस ब्लड क्लॉट को हटाना पड़ रहा था। What lesson do you learn from such hazardous experiences when we are faced with death? जब हमको मौत से सामना होता है तो ऐसे खतरनाक अनुभव हमें क्या सबक सिखाते हैं? What lesson do you learn, आप क्या सबक सीखते हैं? Such experiences make us strong for any challenge we face in life. तो ऐसे रोमांचकारी अनुभव जिसमें व्यक्ति मौत से दो चार होता है, ये जीवन में आए किसी भी चैलेंज को चैलेंज को स्वीकार करने के लिए हमें स्ट्रांग बनाते हैं। It teaches never to lose heart. साथ ही हमें यह भी सिखाती हैं कि हमें हिम्मत कभी नहीं हारना चाहिए। Always stay positive in any situation. परिस्थितियाँ चाहे कितनी भी विकट क्यों ना हो, चाहे कितनी भी विपरीत क्यों ना हो, हमें आशावादी दृष्टिकोण कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। And the most important, moral and emotional support of family and friends encourage us. परिवार और मित्रों का जो मोरल और इमोशनल सपोर्ट होता है वो बहुत ज़रूरी होता है और यही हमारी हिम्मत को बनाए रखने में, परिस्थितियों को हैंडल करने में सहायक होता है। Describe Isle Amsterdam. Isle Amsterdam के बारे में बताइए। It was an unwelcoming piece of volcanic rock. Unwelcoming, जिसे देख करके बहुत अच्छा एहसास नहीं हो। तो आयल एम्स्टर्डम क्या था? एक ज्वालामुखी के लावे के ठंडा होने से बनी हुई एक चट्टान थी जो देखने में कतई खूबसूरत नहीं थी। It was 65 kilometre wide in area with little vegetation. ये लगभग 65 किलोमीटर चौड़ा था और हरियाली जो ग्रीनरी थी, जो वेजिटेशन था, वो बिल्कुल ना के बराबर था, क्योंकि ये एक रॉक थी। It was as big as a battleship. ये इसका आकार जो था एक बड़े युद्धपोत जितना बड़ा था। It was the property of France और आइल एम्स्टर्डम फ्रांस की प्रॉपर्टी थी। They have set up a scientific base और ऑब्जर्वेटरी देयर. तो फ्रांस ने यहाँ पर एक साइंटिफिक बेस या साइंटिफिक ऑब्जर्वेटरी स्थापित कर रखा था। At that time it seemed to them the most beautiful island of the world. इस बहुत खूबसूरत न दिखने वाले आइलैंड पर पहुंचकर इन्होंने सुकून की सांस ली और इनकी जान बच गई, इसलिए इन्हें ये विश्व का सबसे खूबसूरत आइलैंड लगा। Because it was the only hope of their survival. उनके जीवन के बचने की एकमात्र उम्मीद यह आइलैंड ही थी। All 28 inhabitants of the island cheered them up. और उस ऑब्जर्वेटरी में काम करने वाले जो 28 इनहेबिटेंट्स से उन्होंने दूसरे दिन उनका चीयर अप किया और वेलकम किया। So students, this is all about question answer and its Hindi explanation. तो इन प्रश्नों को पढ़िए, प्रश्नों को समझिए। सबसे पहले ज़रूरी प्रश्नों को समझना होता है, फिर उनके उत्तर को समझिए और लिखिए, फिर याद करिए। तो बच्चों, एक और महत्वपूर्ण बात आपसे कहनी है। अभी कोरोना वायरस का प्रकोप तेज़ी पर है। बहुत ही आवश्यक हो तभी घर से निकलें, क्योंकि लॉकडाउन ख़त्म हुआ है, कोरोना ख़त्म नहीं हुआ है और इसका जो स्प्रेड है अभी पीक पर है। तो पूरे बदन पर कपड़े पहन करके फिर बाहर निकलें, मास्क ज़रूर लगाएं। जब घर वापस आएं तो सबसे पहले हाथ में ली हुई चीज़ों को सैनिटाइज़ करें, साबुन से नहाएं और अपने पहने हुए कपड़े को खुद ही साबुन से धोकर सुखा दें। दो गज दूरी के साथ खुद भी सुरक्षित रखें और दूसरों को भी जागरूक रखें। Stay home, stay safe. Goodbye, have a nice day.